नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। सुबह के इस वीडियो में ऐसी सूचनाएँ होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छाई हुई होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए शुरू करते हैं और देखते हैं कि आज के समाचार पत्रों में ऐसी कौन-कौन सी सूचनाएँ हैं। आगे बढ़ने से पहले एक बात और, अगर आप इस चैनल पर अभी नए हैं और इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आप लोगों को इसी तरीके की जानकारियाँ मिलती रहें। और जो मित्र पहले से सब्सक्राइब कर चुके हैं वो लोग इस वीडियो को लाइक करते हैं। सबसे पहली सूचना है, बैंकों में भरे जाएंगे क्लर्क के बारह हज़ार से अधिक पद। लिखा है, देश भर के बारह बैंकों में क्लर्क के बारह हज़ार पचहत्तर पद भरे जाएंगे। इसके लिए आईबीपीएस ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया सत्रह सितंबर से शुरू करेगा। प्रदेश के स्नातक अभ्यर्थियों के लिए बैंकिंग क्षेत्र में रोजगार के लिए यह एक सुनहरा मौका है। आवेदन करने की अंतिम तिथि नौ अक्टूबर है। आईबीपीएस सात दिसंबर को इन पदों को भरने के लिए ऑनलाइन परीक्षा लेगा। क्लर्क पदों के लिए अभ्यर्थी को दो परीक्षा, प्रारंभिक और मुख्य परीक्षाओं में से गुजरना होगा। अभ्यर्थी की आयु 20 वर्ष मिनिमम और अधिकतम 28 वर्ष निर्धारित की गई है। S C, S T, ex serviceman, विधवा, दिव्यांग व्यक्तियों के लिए आयु में नियमानुसार छूट दी गई है। अभ्यर्थी का किसी भी विषय में ग्रेजुएट होना अनिवार्य है। आरक्षित वर्ग के लिए अभ्यर्थियों के लिए सौ रुपये आवेदन शुल्क, जबकि अन्य वर्गों के लिए छः सौ रुपये शुल्क है। परीक्षा online credit, debit card व नेट बैंकिंग के माध्यम से देय होगी। अभ्यर्थी अपनी सुविधा अनुसार अपने परीक्षा केंद्र का चयन कर सकते हैं। अभ्यर्थी परीक्षा केंद्र का अन्य राज्यों में भी चयन कर सकते हैं। आईबीपीएस की वेबसाइट पर भर्ती से संबंधित पूरी जानकारी उपलब्ध है। इसके बारे में मैं एक वीडियो भी बना चुका हूं और आप लोगों से मैंने इस भर्ती के बारे में बताया था। अलग-अलग राज्यों के लिए अलग-अलग भर्ती निकली है। जितने भी राष्ट्रीयकृत बैंक हैं उनकी एक संयुक्त परीक्षा होती है आईबीपीएस के माध्यम से। तो इसमें प्री और मेंस होगा और इसको आप लोग आईबीपीएस की वेबसाइट से देख लीजिए। अगर आप योग्य हैं तो इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद में अगली सूचना है एक नेता के बेतुके बयान की। लिखा है, नौकरी की नहीं, उत्तर भारतीयों में योग्यता की कमी, संतोष गंगवार। इतने बड़े मंत्री का यह एक बेतुका बयान है। इस तरीके का बयान नहीं देना चाहिए। उत्तर प्रदेश और भारत में प्रतिभा की कमी नहीं है। अगर प्रतिभा की बात करें तो पहले यह सोचना चाहिए कि कितने प्रतिभाशाली नेता हैं लोकसभा में, विधानसभा में, और कितने प्रतिभाशाली ने, नेता बन गए हैं मंत्री। केंद्रीय श्रम एवं रोजगार मंत्री संतोष गंगवार का कहना है कि देश में नौकरियों की कमी नहीं है। हमारे उत्तर भारत में योग्य लोगों में योग्यता की कमी है और यहाँ नौकरी के लिए रिक्रूट करने आने वाले अधिकारी बताते हैं कि उन्हें जिस फन के लिए लोग चाहिए उनमें वह योग्यता नहीं है। केंद्रीय मंत्री आईवीआरआई के सभागार में केंद्र सरकार के सौ दिन पूरे होने पर उपलब्धियों और भावी योजनाओं की जानकारी दे रहे थे। बेवकूफ़ मंत्री को अभी ये नहीं पता है कि विदेशी कंपनियाँ आती हैं और यहाँ से ले जाती हैं और जाने कितने प्रतिभाशाली विद्यार्थी, अगर प्राइवेट सेक्टर की बात हो रही है, चाहे आई I T की हो, चाहे आई I am की हो, विदेशों की कंपनियाँ ले जाती हैं और वहाँ पर अमेरिका हो, चाहे इंग्लैंड हो, फ्रांस हो, जर्मनी हो, वहाँ की कंपनियों के लिए ये विद्यार्थी कैसे योग्य हैं। विदेशों में तो यहाँ के अभ्यर्थी, यहाँ के प्रतिभाशाली विद्यार्थी तो अब एक से एक कामयाबी के झंडे गाड़ रहे हैं और यहाँ पर देश के अंदर ही इस तरीके की बातें हो रही हैं। पूरी दुनिया भारत की प्रतिभा का लोहा मानती है, लेकिन एक एक मंत्री इस तरीके का बयान देता है। खुद तो नौकरियाँ दे नहीं रहे हैं सरकारी क्षेत्र में और प्राइवेट सेक्टर में भी नौकरी के अवसर बना नहीं रहे हैं। प्राइवेट सेक्टर में किसी अगर विद्यार्थी को कोई स्टार्टअप डालना हो, खुद का रोज़गार करना हो, तो बैंकें उन्हें लोन देती नहीं है। बैंकिंग क्षेत्र में भ्रष्टाचार है, सरकारी क्षेत्र में भी भ्रष्टाचार है, हर जगह भ्रष्टाचार है। उस पर मंत्री का कोई बयान नहीं आता है, उस पर मंत्री कुछ कोई कुछ बोलता नहीं है। चाहे जितनी भी भर्तियाँ हों, सभी भ्रष्टाचार में रुकी हुई हैं। अभी हाल ही का मामला LT GRADE का है, उसके बाद में टीजीटी पीजीटी माध्यमिक के बारे में भी सभी लोग जानते हैं। यूपी ट्रिपल एस सी तो बदनाम हो ही चुका है। तो जिस तरीके से पहले चारण कवि हुआ करते थे, राजाओं की प्रशंसा करते थे, उसी तरीके के ये चारण मंत्री हैं। ये अपनी सरकार का बचाव करते हैं। इन्होंने लिखा है यहाँ पर संतोष गंगवार ने बताया कि प्रधानमंत्री मुद्रा योजना और कई अन्य योजनाओं के जरिए सरकार ने छोटे व्यापारियों को बड़ा उद्यमी बनाने की कोशिश की है। कोई कोशिश नहीं हुई है, किसी को कोई उद्यम खोलने का कोई मौका नहीं मिलता है। और लिखा नीचे कि जिसे देश में रोजगार के अवसर पैदा हुए हैं। केंद्रीय मंत्री ने कहा कि सरकार 2024 तक हर घर में पानी, पीने का पानी पहुंचाने के प्रति वचनबद्ध है। आप नौकरियां दीजिए, लोग खुद ही पानी पी लेंगे। आपके भीख की, आपके पानी की कोई ज़रूरत नहीं है। अगली सूचना है झारखंड कर्मचारी चयन आयोग की एक भर्ती की। लिखा है Jharkhand J G G L C C E के जरिए 1140 पदों पर भर्ती। नीचे लिखा है कि झारखंड सामान्य योग्यताधारी स्नातक स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2019। नीचे लिखा है झारखंड कर्मचारी चयन आयोग ने 1140 पदों के लिए आवेदन मांगा है। आयोग की ओर से छह अलग अलग पदों के लिए आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। सहायक प्रशाखा पदाधिकारी के लिए तीन सौ बासठ, प्रखंड आपूर्ति पदाधिकारी के लिए 223, प्रखंड कल्याण पदाधिकारी के लिए एक सौ उनतालीस, अंचल निरीक्षक के लिए 170, सहकारिता प्रसार पदाधिकारी के लिए 241 और प्लानिंग असिस्टेंट के पाँच पदों के लिए आवेदन आमंत्रित किया गया है। आगे ऑनलाइन नीचे लिखा है कि अगर ऑनलाइन आवेदन करना है तो इसके आवेदन 18 सितंबर से लिए जाएंगे और लास्ट डेट याद रखिए 17 अक्टूबर है। आवेदन में किसी तरह की त्रुटि होगी तो सुधार के लिए 24 अक्टूबर से 26 अक्टूबर तक का मौका मिलेगा। इतने पदों के लिए अगर 15,000 से कम आवेदन आएंगे तो एक परीक्षा होगी, इससे ज़्यादा आवेदन आए तो दो परीक्षाएं होंगी। सभी पदों के लिए ग्रेजुएट उम्मीदवार आवेदन कर सकते हैं। तो ये पद देख लीजिए आप लोग एक बार फिर से, बड़े अच्छे पद हैं इसके।
और सहायक प्रशासक पदाधिकारी के तीन सौ बासठ, प्रखंड आपूर्ति पदाधिकारी के लिए दो सौ तेईस, प्रखंड कल्याण पदाधिकारी के लिए एक सौ उनतालीस। तो दोस्तों, अगर आप लोग इसकी योग्यता रखते हैं तो इसके लिए आवेदन 18 सितंबर से कर सकते हैं। अगली सूचना है LT GRADE शिक्षक भर्ती की। जिन विद्यार्थियों का रिजल्ट आ चुका है और वास्तव में कुछ विषयों का रिजल्ट आ चुका था लगभग 1000 पदों के लिए, उन विद्यार्थियों के बारे में इसमें लिखा है कि पेपर आउट प्रकरण में LT GRADE शिक्षक भर्ती के रिजल्ट के साथ उन विषयों के अभ्यर्थियों की भी नियुक्ति फंस गई है जिनका परिणाम जारी किया जा चुका है। चयनित अभ्यर्थियों के दस्तावेजों का सत्यापन होना था, जो विवाद सामने आने के बाद में स्थगित कर दिया गया था। एसटीएफ एसआईटी की जांच रिपोर्ट के इंतजार में रिजल्ट के साथ चयनितों की नियुक्ति भी प्रभावित हो रही थी। LT GRADE शिक्षक भर्ती परीक्षा पिछले साल 29 जुलाई को आयोजित की गई थी। इसके तहत 15 विषयों में LT GRADE शिक्षकों के दस हज़ार सात सौ अड़सठ पदों पर भर्ती के लिए तकरीबन चार लाख अभ्यर्थी परीक्षा में शामिल हुए थे। तो फिलहाल ये भर्ती प्रक्रिया अभी रुकी हुई है और इनकी नियुक्ति इसलिए नहीं हुई है कि लोक सेवा आयोग ने एक बार बताया था कि नियुक्तियां सबकी एक साथ ही की जाएंगी, क्योंकि इससे जूनियरिटी सीनियरिटी का प्रभाव पड़ेगा। इसलिए जब तक सोशल, हिंदी और जो अन्य विषय हैं उनके परिणाम नहीं आ जाते हैं तब तक इनकी भी नियुक्ति नहीं होगी। और जैसा कि मैंने आप लोगों से बताया था कि विद्यार्थियों की एक दल ने मुलाकात किया था लोक सेवा आयोग के चेयरमैन से और उन्होंने कहा था कि इसके लिए विधिक सलाह ली जा रही है। उनके पास आरोप पत्र मिल चुका है, उन्होंने चार्जशीट देख लिया है और उन्होंने कहा था ऐसा तो कुछ प्रतीत नहीं होता है, केवल एक ही लोगों का बयान है जिसने, और उसमें कुछ ऐसा प्रतीत नहीं होता है कि बहुत ही व्यापक पैमाने पर भ्रष्टाचार हुआ है, कोई सबूत दिख नहीं रहा है और इसलिए रिजल्ट को घोषित कर दिया जाएगा। तो पंद्रह दिन के लिए उन्होंने कहा था और पंद्रह दिन पूरे होने वाले हैं। देखते हैं कि पंद्रह दिन में रिजल्ट आता है या नहीं आता है। अगर रिजल्ट नहीं आता है तो सभी विद्यार्थी तैयार रहें, फिर से एक बहुत ही बड़ा व्यापक आंदोलन होगा। इसके बाद में बात कर लेते हैं पुलिस कांस्टेबल भर्ती के रिजल्ट की के बारे में। बहुत सारे विद्यार्थी इस भर्ती के परिणाम के बारे में लगातार पूछ रहे थे, तो मैं आप लोगों को बता दूं कि पुलिस भर्ती का रिजल्ट इसी महीने आ जाएगा। तैयारियां लगभग पूरी हो चुकी हैं, केवल फिजिकल की वजह से रुका था कि बरसात का जो मौसम है वो रुक जाए, लेकिन बरसात रुकी नहीं और इसलिए इस रिजल्ट को डिले किया गया। और अब ये सूचना मिल रही है कि सितंबर के महीने में ही, लास्ट सितंबर तक पुलिस कांस्टेबल भर्ती की लिखित परीक्षा का जो परिणाम है वो आ जाएगा। ज़्यादा से ज़्यादा इसके लिए ज़्यादा से ज़्यादा दो सप्ताह और लगेगा और यानी कि पंद्रह दिन के अंदर आपका परिणाम आ जाएगा। तो ठीक है दोस्तों, ये हो गई आज की अपडेट और इसी तरीके की अपडेट प्राप्त करने के लिए आप लोग इस चैनल से जुड़े रहें। अगर ये सूचनाएं आपको अच्छी लगती हैं तो वीडियो को लाइक कर दें। जिन मित्रों ने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब भी कर लें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।